कैसे करें ट्रांस्पोर्ट बिजनिस कितना होगा मुनाफ़ा आज हम इस वीडियो में ट्रांस्पोर्ट बिजनिस के बारे में बात करेंगे कि ट्रांस्पोर्ट बिजनिस क्या होता है, इसे कैसे शुरू करें, किन किन चीजों की जरूरत होती है दोस्तों आज के दौर में हर कोई ज्यादा से ज्यादा पैसे कमाना चाहता है और लोग उसके लिए तरह तरह के काम करते हैं अगर आप भी कोई कम पैसे में बिजनस शुरू करना चाहते हैं तो हम आपको एक ऐसे ही बिजनस आइडिया के बारे में बताएंगे जिसे कम पैसों में बड़ी ही असानी से शुरू किया जा सकता है आज हम आपको इस बिजनस की पूरी जानकारी देंगे ट्रांस्पोर्ट बिजनस क्या है? ट्रांस्पोर्ट बिजनस के बारे में काफी लोग जानते हैं पुपने तो देखा है होगा कि जब हम मार्केट से कोई भारी भरकम सामान खरीद लेते हैं, जिन्हें ले जाने में हमें दिक्कतें आते हैं, या यूँ कहें कि हमें कुछ सामान डिलिवर करना हो और उस शहर में हम नहीं जा सकते हैं, तो ऐसे में हम ट्रांसपोर्ट कंपनियों की मदद लेते हैं, उन्हें उस सामान का पैसा देकर अपने सामान को हम तह जगे पर पहुँचा देते हैं, और यही होता है एक ट्रांसपोर्ट बिजनेस, इसकी ज़रूरतें दिन बादिन बढ़ रही हैं और ऐसे में आप खुद की एक ट्रांसपोर्ट कंपनी खोल सकते हैं, जैसा कि आपको पता है कि ट्रांसपोर्ट बिजनेस में ज्यादा तर टाक्सी, आटो रिक्षा, ओन डिमार्ड वेकिल, कमर्शियल वेकिल और बड़े ट्रक आते हैं, किन-किन जरूरी लाइसेंस की आविशक्ता होगी? अपनी खुद की ट्रांसपोर्ट कंपनी शुरू करने के लिए सबसे बहले आपको आपकी कंपनी का रजिस्ट्रेशन कराना जरूरी होता है, इसके बाद आपको इस कंपनी को शुरू करने के लिए GST नंबर, शॉप आक्ट लाइसेंस और उद्योग आधार प्राप्त करना होता है, कौन सा ट्रांसपोर्ट विजनेस है जादा फाइदे मन्ग? टैक्सी सर्विस शेहरों में टैक्सी सर्विस का बहुत इस्तमाल किया जाता है, कई ओन डिमांड टैक्सी सर्विस देने वाले कंपनियां जैसे की ओला, उबर बहुत चल रही हैं, आप भी इस तरह की अपनी एक टैक्सी सर्विस शुरू कर सकते हैं, इसके लिए आपको ज्यादा दूरी भी तैक्रने की ज़रूरत नहीं होगी. आप लॉजिस्टिक्स और गुड्स ट्रांस्पोटेशन में भी अपना बिस्निस शुरू कर सकते हैं, क्योंकि इसमें ज्यादा निवेश की सहार्था से आसानी से बहुत अधिक मुनाफ़ा कमाया जा सकता है. देश में कई लॉजिस्टिक कम्पनियां काम कर रही हैं और बेहद अच्छा लाब कमा रही हैं. शुरुआत में आप एक गाड़ी की मदद से भी काम कर सकते हैं. इस बिस्निस को आसानी से शुरू किया जा सकता है. बड़े शहरों में अकसर देखा जाता है कि लोगों को पैकर्स और मुवर्स सर्विस की जरूरत पढ़ती है. उनका सामान एक जगे से दूसरी जगा पहुँचाने के लिए. आप चाहें, तो इस ट्रांस्पोर्ट बिस्निस को शुरू करके अच्छा खासा पैसा कमा सकते हैं. आपको अपनी ट्रांस्पोर्ट कंपनी के लिए वाहन खरीदने होंगे. और इस बिस्निस को शुरू करने के लिए आपको सरकार द्वारा लोन भी दिया जाता है. ट्रांस्पोर्ट बिस्निस शुरू करने के लिए 80% तक लोन सरकार की तरफ से मिल जाएगा. आपको आपके कुल इन्वेस्मेंट में 80% की मदद सरकार के द्वारा कर दिये जाने पर आपको 20% पैसे अपनी कमपनी के लिए खर्च करने होते हैं मुनाफ़ा कितना होगा? बिसनेस में मुनाफ़ा आपके द्वारा किये गए निवेश पर निर्भर करता है अगर आपकी ट्रांस्पोर्टेशन सर्विस में ज्यादा से ज्यादा कस्टमर्स जोड़ेंगे तो आप लगभग 2-3 लाख रुपे प्रति महीना मुनाफ़ा कमा सकते हैं कैसे करें अपनी कमपनी का प्रचार? सबसे पहले आपको अपने कस्टमर्स बढ़ाने के लिए उन्हें अच्छी सर्विसस देनी होगी आप अपनी कमपनी के लिए जो भी ड्राइवर्स रखते हैं ध्यान रहे उनमें कोई शराब आदिकी आदत ना हो अपने वाहनों की सर्विसिंग का भी ध्यान रखना होगा आप नेटवर्क मार्केटिंग के जरिये भी अपनी कमपनी का नाम लोगों तक पहुँचा सकते हैं इसके लिए आप सोशल मीडिया और इंटरनेट की मदद ले सकते हैं अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर करें ऐसे और बिस्नेस आइडियास के लिए हमें कमेंट करके जरूर बताएं